Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको सिखाऊंगी मोहरी का डिज़ाइन, मोहरी कैसे बनाते हैं सलवार की। देखिए मैंने मोहरी को इस पर पेस्ट कर लिया है। अभी मैं सलवार का जो नीचे वाला पार्ट है जहाँ मोहरी अटैच करते हैं उस पर इसको ऐसे रखूँगी, ठीक है। और यहाँ पे मैं एक सिलाई लगा दूंगी। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस पर सिलाई लगा ली है। अभी उसको ऐसे पलट लेंगे और यहाँ पे मैं एक सिलाई लगा दूंगी इसके बिल्कुल ऐसे किनारे पे। देखिए ये मैंने सिलाई लगा ली है। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको अंदर की तरफ ऐसे पलट लेंगे और ये हमने सिलाई लगाई है जो, इसको ऐसे हाथ से हम ऊपर कर लेंगे ऐसे। और यहाँ पे मैं इसको ऐसे एक सिलाई लगा दूंगी यहाँ पे, जहाँ पे ये हमारी एंड हो रहा है पॉइंट, यहाँ पे मैं मशीन को रख के इसको अटैच कर लूंगी कपड़े के साथ। देखिए मैंने इसको अटैच कर लिया है, ये पीछे से ऐसे अटैच हो गया है। अभी जो ये दोनों तरफ एक्स्ट्रा फैब्रिक है मैं इसको कट कर दूंगी और मैं इधर से भी एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर दूंगी। देखिए अभी हम क्या करेंगे, अब ये जो ये जो लाइन है फर्स्ट वाली, अब इसके साइड में मैं एक ऐसे लाइन लगा दूंगी। देखिए मैंने इस साइड भी सिलाई लगा ली है। अभी मैं इसके दूसरी तरफ यहाँ पे भी मैं एक ऐसे लंबी सिलाई लगा दूंगी। देखिए मैंने दोनों तरफ एक एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई लगा ली है। अभी मैं इसमें ऐसे दोनों तरफ ऐसे जिगजैग बना दूंगी दोनों तरफ। देखिए ये देखिए ये मैंने इसमें जिगजैग बना लिया है। अभी हम क्या करेंगे, अब इसमें ऐसे सीधी लाइन और फिर ऐसे और ये ऐसे करते हुए मैं इसको पूरा ऐसे कंप्लीट कर लूंगी।
देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें ऐसे ये लाइन लगा ली है ऐसे। अभी इसके ऑपोजिट में ऐसे ही लाइन लगाऊंगी जिसका ये ब्लॉक बन जाएगा, जिससे इसका देखिए ऐसे, और मैं इसको पूरा कर लूँगी ऐसे। देखिए ये मैं इसको ऐसे जिगजैग से इसको कंप्लीट कर लूँगी। इसके इसके सेंटर पॉइंट में लाएंगे जहाँ पे ये मुड़ रहा है, और इसके सेंटर पॉइंट तक लाके इसको छोड़ देंगे। देखिए अभी फिर इसको टर्न करेंगे। देखिए सेम उसके सामने जो हमने बनाई है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको ब्लॉक को पूरा कर लिया है ऐसे सारे को। अभी हमें क्या करना है, अभी हमने जो ये नया ब्लॉक बनाया है यहाँ से हम लाइन उठाएंगे और नेक्स्ट ब्लॉक तक लेके जाएंगे, और फिर यहाँ से फिर नेक्स्ट ब्लॉक तक लेके जाएंगे। हमें एक खाली छोड़ना है ताकि हम उसको दूसरी लाइन में फिल कर सकें। देखिए यहाँ से हम इसको उठाएंगे और ये सेकंड ब्लॉक पे लेके गए हैं हम इसको, और यहाँ से फिर हम सेकंड एक एक छोड़ के एक, एक छोड़ के एक, ऐसे करना है हमें। देखिए यहाँ से इस तरफ भी हम एक को छोड़ेंगे और दूसरे में लेंगे, सेम यही। अभी हम देखिए इधर ये वाला छोड़ देंगे और इस वाले में लेंगे, ऐसे ही इस तरफ ये वाला छोड़ेंगे, इस वाले में लेंगे, ऐसे ही इधर भी छोड़ के, और मैं ये रो ऐसे वन बाय वन छोड़ के मैं इसको कंप्लीट करके दिखाती हूँ आपको। देखिए मैंने देखिए मैंने ये रो को कंप्लीट कर लिया है, एक छोड़ के एक में मैंने इसको अटैच किया है। अब हम क्या करेंगे, ये मैंने यहाँ से स्टार्ट करी थी, अब हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। यहाँ से इस रो को जो हमने छोड़ा था ब्लॉक, उस ब्लॉक पे लाएंगे और जैसे हमने ये ब्लॉक छोड़े हुए हैं उस ब्लॉक पे हम इसको ऐसे अटैच करेंगे। देखिए मैं करके दिखाती हूँ आपको। अब इधर से स्टार्ट करेंगे। देखिए ये जो ब्लॉक छोड़ा हुआ था उस ब्लॉक पे हम करेंगे और जो हमने कर चुके हैं उसको छोड़ देंगे। देखिए यहाँ से ऐसे, अभी हम इधर से ये वाला छोड़ देंगे जो हो रखा है और दूसरे वाला लेंगे। देखिए ये ब्लॉक छोड़ना होता है हमें हर बार एक ब्लॉक। देखिए फ्रेंड्स कितना सुंदर डिजाइन बनके तैयार हो रहा है, बहुत ही आसान है ये। मैं आपको कंप्लीट करके दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स मैंने इसको कंप्लीट कर लिया है, बिल्कुल कितना सुंदर ये डिज़ाइन बनके तैयार हुआ है। ये कंप्लीट हो चुका है। अभी हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ पे मैं अपनी मोहरी, जितनी मुझे अपने salwar Ki Mohri चाहिए, मैं ये निशान लगा लूँगी। देखिए मुझे सेवन इंच इसकी मोहरी चाहिए, मैं सेवन इंच यहाँ लगाऊंगी। और जहाँ हम फिटिंग लगाते हैं ये देखिए उसका हम एक एक इंच एक्स्ट्रा लेते हैं। देखिए, और मैं इसको ऐसे मिला दूंगी और मैं यहाँ पे अपनी मोहरी की सिलाई लगाऊंगी।
देखिए फ्रेंड्स, ये बन, मेरी मोहरी बनके सलवार की तैयार हो गई है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching, bye.